हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आज हम आपके साथ placket बनाने का एक बहुत ही इजी स्टाइल लेकर आए हैं। इस तरीके से अगर आप placket बनाओगे बहुत ही आसान होगा आपको बनाना और बहुत ही फिनिशिंग से ये बनकर रेडी हो जाएगा। चलिए इस placket को हम बनाना शुरू करते हैं। आप इसे कुर्ते में, सूट में बनाकर तैयार कर सकते हैं। इसके लिए हमने जिस कपड़े की placket बनानी है पहले वो ले लेते हैं। इसकी हमने पट्टियाँ कट करनी है, तो इसकी पट्टी की चौड़ाई लंबाई जो भी होगी वो मैं आपको बता देती हूँ। मैंने कपड़े के नीचे फ्यूज़ पेपर लगा लिया है, थोड़ा सा गफ करने के लिए, थोड़ा थिक करने के लिए। इस कपड़े की चौड़ाई हम साढ़े पाँच इंच के करीब यानी कि चौदह सेंटी के करीब ले रहे हैं। लंबाई आपने उतनी लेनी है जितनी आपको placket चाहिए। तो यहाँ पे लंबाई का हिसाब आपके हिसाब से ही होगा। नौ से दस इंच की placket आप बना सकते हैं। यहाँ पे इसको हाफ में कर लेते हैं। हाफ में करके इसकी दो पट्टियाँ बना लेंगे। इसको बीच में से कट कर लेते हैं। तो ये आपकी दोनों साइड की पट्टियाँ बन जाएंगी। अब आपने इसे क्या करना है, इस तरह फोल्ड कर लेना है और फोल्ड करके इसको एक बार प्रेस कर लीजिए तो पट्टी आपकी ये सेट हो जाएगी अच्छी तरह। तो जब आप सिलोगे ये बिल्कुल हिलेगी नहीं। इस तरह की पट्टियाँ हमने तैयार कर ली हैं, सिल ली हैं। अब हम अपनी शर्ट का पीस लेते हैं जिसके ऊपर हमने placket बनानी है। ये मैंने शर्ट का पीस अपना ले लिया है। अब हम इसके ऊपर placket बनाना शुरू करेंगे। इसका अपना सेंटर बना लेना है। सेंटर का निशान ज़रूर बनाइएगा प्रेस करके। तो उसके बाद आपको बताती हूँ, जितनी भी इस पीस की चौड़ाई है, लंबाई नहीं देखने, जिस जितनी भी इस पीस की चौड़ाई है यानी कि ये साढ़े तीन सेंटी के करीब, ये डेढ़ इंच के करीब हमारी चौड़ाई है, तो इसकी हमने ढाई में निशान लगा लेना है। ढाई सेंटी का एक निशान लगा लेंगे, इसके हाफ में हमने निशान लगा लेना है। जितनी भी आपकी पट्टी की चौड़ाई है उससे आधा, ये देखिए यहाँ पे ये सिलाई का मार्जिन आ जाएगा, तो उससे आधा हमने यहाँ पे निशान लगाना है। जितनी आपकी पट्टी की चौड़ाई होगी वहाँ उतनी ही placket का ये गैप बनेगा। दोनों साइड बराबर निशान लगाते हुए इस पट्टी को हमने रेडी कर लेना है। यहाँ पे निशान बना लेना है। इस लाइन को हम सीधा कर लेंगे। जितनी placket की आपने लंबाई रखनी है उतना इस पे नीचे की तरफ निशान लगा लीजिए। ये लीजिए, यहाँ पे मार्किंग हमारी हो चुकी है। अब placket बनाने की बारी आती है। एक पट्टी को हम ऐसे रखेंगे। ये जो पट्टी है ये खुली साइड में रखनी है। ये देखिए, जिस तरफ आप सिलाई लगाओगे उस तरफ पट्टी की खुली साइड होनी चाहिए और दूसरी तरफ हमारी बंद साइड होगी। मैं बिल्कुल क्लोज करके आपको दिखाऊंगी। इस तरह पैर का मार्जिन, जो हमारे सिलाई का मार्जिन होता है जितना, उतना ही लगाएंगे। आपने सिलाई बिल्कुल निशान के ऊपर ऊपर लगानी है, सिलाई इधर उधर नहीं होनी चाहिए, नहीं तो आपकी placket फिर सही नहीं बनेगी। इस तरह मैं बिल्कुल लाइन के ऊपर सिलाई लगाती हूँ और जहाँ पे आपने एंड करना है उसके नीचे थोड़ा सा कपड़ा रहना चाहिए क्योंकि ये सिलाई में आएगा। अब दूसरी साइड भी पट्टी लगानी है। मैंने इसका फेस चेंज कर लिया है क्योंकि इधर से लगाने में इजी रहेगा। अब हम पट्टी को इस तरह बराबर रखेंगे और जहाँ पे हमने ये निशान लगाया था नीचे की तरफ, वहीं से सिलना इसे शुरू करेंगे।
देखिए वहीं से इसको सिलना शुरू करना है। ये जो सिलाई है आमने सामने बिल्कुल बराबर होनी चाहिए, तभी आपकी placket बिल्कुल सीधी बनेगी। इस साइड भी सिलाई आपने बिल्कुल निशान के ऊपर ऊपर लगानी है। तो लीजिए ये सिलाई हमारी लग चुकी है। अब हम इसको यहाँ से कट कर लेंगे बीच में से, बिल्कुल सेंटर में से आपने इसको कट करना है। जहाँ पे ये सेंटर का निशान है इसके बीच में से इसको कट कर लेते हैं और वहाँ तक कट करना है जहाँ तक हमारी सिलाई लगी है। सिलाई से आगे बिल्कुल भी कट नहीं करना है, नहीं तो आपकी placket में जो फिनिशिंग है वो नहीं आएगी। बहुत दिन से मुझे मैसेज आ रहे थे कि इजी वे से स्क्वायर placket लगाना आप बताएँ। ये जो लेडीज़ कुर्ते में, बच्चों की फ्रॉक्स में या बच्चों के कुर्ते में, जेंट्स कुर्ते में, किसी में भी आप लगाकर रेडी कर सकते हो। इसको स्क्वायर placket बोलते हैं। एक नीचे से तिरछे वाली placket होती है, उसका वीडियो हम आगे बना देंगे, वो भी बहुत ईजी तरीके से मैं आपको बताऊंगी। अब हम placket को इस तरह फोल्ड करेंगे। कॉर्नर्स पे आपने कट लगा लेने हैं, दोनों कॉर्नर्स पे कट लगा के इस तरह placket को हमने फोल्ड करना है। ये देखिए इस तरह अंदर की तरफ चले जाएगा ये कपड़ा। अब जो दूसरी साइड का कपड़ा है उसको कैसे फोल्ड करते हैं, पहले नीचे के कपड़े को इस तरह फोल्ड करेंगे और नीचे की जो पट्टी है दूसरी साइड की, उसके कपड़े को भी हमने नीचे की तरफ निकाल देना है। देखिए इस तरह रखते हुए इस कपड़े को भी हम इधर की तरफ निकाल देंगे, इस तरह आ जाएगा और इसे इस तरह टर्न कर देते हैं और ये बिल्कुल इजी तरीके से इस तरह फिनिश हो जाएगा। अब कपड़ा अंदर फोल्ड हो गया है। अब हमने इसके ऊपर एक फिनिशिंग की सिलाई लगानी है। बस एक सिलाई लगाने के बाद placket हमारा बन जाएगा और उसके बाद ऊपर और एक पट्टी आप लगा दीजिए, उसके बाद ये तैयार है। तो यहाँ पे हमने इसको इस तरह सीधा रखना है, ये इस तरह ओवरलैप होना चाहिए बिल्कुल आपस में, और साइड से सिलाई लगाना हम शुरू करते हैं। मैं दूसरी नीचे वाली साइड से सिलाई लगाना शुरू कर रही हूँ क्योंकि इस तरीके से ये इजी रहेगी। एंड में आ गए हैं सिलाई लगाते हुए। अब हम इसको अच्छी तरह फिनिश कर लेते हैं। नीचे से कॉर्नर को थोड़ा सा कपड़े को अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे। आप यहाँ से एक बार सुई को निकाल लीजिए, फिर दोबारा से इसको फोल्ड कर लीजिए। इस तरह फोल्ड मैंने इसको कर लिया है और अच्छी तरह सेट करते हुए इस सिलाई को यहाँ पे लगाएंगे। यहाँ पे सिलाई को आप डबल भी कर सकते हैं क्योंकि यहाँ पे कई बार ऐसा होता है प्रेशर आता है तो ये खुल सकता है। अब हम इस पट्टी को बिल्कुल सीधा ऊपर तक दबा देते हुए सिल लेंगे। तो लीजिए ये placket हमारी बनकर रेडी हो गई है। इसी तरह आपने भी बना लेनी है और बहुत ही ईजी तरीका है ये बनाने का। आपको उम्मीद करती हूँ बहुत ही अच्छी तरह समझ आ गया होगा placket कैसे बनानी है, निशान कैसे लगाना है, कट करने की पट्टी की जो लंबाई चौड़ाई है वो सब मैंने बता दी है। इस तरीके से हमारी ये placket बन गई है। आपको ये वीडियो कैसा लगा है आप हमें बताइएगा ज़रूर। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। इस placket के ऊपर आप बटन लगा दीजिए या फिर काज जैसे छोटे-छोटे काज कर लेते हैं और नीचे की तरफ बटन लगा देते हैं वो भी कर, रेडी कर सकते हैं। यहाँ पे इसको फिनिश करने के बाद आप यहाँ पे और एक पट्टी लगाइए तो ये तैयार है।
ये वीडियो आपको कैसा लगा है हमें बताइएगा ज़रूर। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आप भी इसी तरह placket बनाकर रेडी करते हैं तो आप हमें मैसेज करके बताइए, अगर नहीं करते हैं तो भी बताइएगा। Thank you for watching this video. आगे मिलेंगे किसी नए डिज़ाइन, नई ट्रिक और नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, अपना ध्यान रखिए।